तो next one is eight one five five और जो इसका ब्लॉक डायग्राम है 8155 को हम PPI भी कहते हैं that is programmable peripheral interfacing chip. तो ये जो आपका Interfacing Chip है it is compatible with 8085 okay तो 8085 के साथ ये कंपैटिबल है। और जहाँ पे आप देख रहे हो तीन पोर्ट्स हैं आपकी, ये जो तीन पोर्ट्स हैं पोर्ट ए पोर्ट बी, ये आपकी दो पोर्ट्स जो है वो आठ आठ बिट की हैं और जो तीसरी पोर्ट सी है वो आपकी छः बिट की है। तो इसलिए इसका एड्रेस आपका दिया हुआ है P C zero to P C five और आपका ए और बी का जो आपका पोर्ट के जो आपके एड्रेसेस दिए हुए हैं वो P A zero to P A seven और P B zero to P B seven. तो पी फॉर पोर्ट और ए आ गया, <clears throat> कौन सी पोर्ट है, पोर्ट ए है और उसका एड्रेस ज़ीरो से लेके सात तक आ गया। अगली पोर्ट बी है उसका एड्रेस ज़ीरो से लेके सात तक आ गया, आठ आठ बिट की पोर्ट्स हो गई। तीसरी पोर्ट आपकी पोर्ट सी है और उसका एड्रेस ज़ीरो से लेके फाइव तक है, तो छः बिट की आपकी पोर्ट आ गई। तो ये तीन पोर्ट्स आ गई आपकी। तो <clears throat> जहाँ पे इनकी हम इंटरफेसिंग करवाएँगे तो जहाँ इनपुट आउटपुट डिवाइस आपकी कोई भी इनपुट आउटपुट डिवाइस यहाँ पे आपकी कनेक्ट हो सकती है। और इसको किसके साथ इंटरफेसिंग करवाएँगे, इस तरफ आपका क्या होगा, Microprocessor 8085। अब ये जो आपका Microprocessor 8085 है तो उसको जो डाटा है और एड्रेस है वो आपका ये आपका आ गया A D zero to A D seven और ये जो आपका A D zero to A D seven है that is A A for address, D for data. तो एड्रेस लाइन ज़ीरो से लेके सेवन तक है क्योंकि इनपुट आउटपुट की इंटरफेसिंग करनी है, आठ बिट की आपका एड्रेस होता है और डाटा आपका एट बिट का आपका आएगा। तो जहाँ पे आपका A D zero to A D seven ये लाइन किसके साथ कनेक्टेड होगी, आपका जहाँ पे जो Microprocessor है उसके साथ कनेक्टेड होगी। अब <clears throat> ये करेगा क्या, मैंने आपको बोला था पहले बताया था P P I that is programmable peripheral interfacing chip. ये आपका क्या करेगा, इंटरफेस करेगा, पेरिफेरल डिवाइसेस की इंटरफेसिंग करेगा विद the Microprocessor के साथ। अब इंटरफेसिंग क्या आता है कि आपका पेरिफेरल डिवाइसेस की Microprocessor के साथ इंटरफेसिंग का मीनिंग क्या हुआ कि ये उनको फिजिकली कनेक्ट नहीं करता है, ये आपस में उनको कम्युनिकेट भी करवाता है। तो कम्युनिकेट मीन्स जैसे आपका से इंटर जो आपका इंटर इंटरफेस जब हम करते हैं तो आपका इनपुट डिवाइस से जो हम डाटा देते हैं या इंस्ट्रक्शन देते हैं तो वो आपका आ, किस फॉर्म में होती हैं, डेसिमल फॉर्म में होती हैं, that is assembly language में होती हैं, हम ये कह सकते हैं। कोडेड फॉर्म में होती हैं, हेक्स कोड की फॉर्म में होती हैं, बट अंदर जो डाटा वो आपका ज़ीरो और वन की फॉर्म में जाता है। Microprocessor जो लैंग्वेज अंडरस्टैंड करता है ज़ीरो वन की फॉर्म में लैंग्वेज अंडरस्टैंड करता है। तो इंटर Interfacing Chip का काम क्या है कि इनको आपस में कम्युनिकेट करवाना, that is वो Microprocessor जो है वो input output device input device की लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करे और आउटपुट जो है वो Microprocessor की लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करे। तो <clears throat> ये इसका Interfacing Chip का काम है एक। तो वन ऑफ the function आ गया that is input output की इंटरफेसिंग करवाना, क्योंकि जहाँ पे तीन फंक्शंस परफॉर्म करता है ये PPI जो आपका 8155 है। एक तो आ गया इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की इंटरफेसिंग करवाता है।
और जहाँ पे हमने कहा A D zero to A D seven तो इनिशियली आपका क्या होगा, एड्रेस होगा, एड्रेस ट्रांसफ़र होगा और ये आपका Microprocessor की A D zero to A D seven जो आपका पिन्स हैं उनके साथ ये कनेक्टेड होगा और <clears throat> clear. और आपका जहाँ पे डी मल्टीप्लेक्सिंग ये आपका इंटरनली आपका डी मल्टीप्लेक्सिंग होगा और डी मल्टीप्लेक्सिंग कौन करेगा, that is A L E. Initially when A L is high तो इस बस में से एड्रेस जाएगा, when A L is low इस बस में से डाटा जाएगा। और इनिशियली हाई होता है क्योंकि फर्स्ट फंक्शन आपका एड्रेस <clears throat> बस जो है वो फर्स्ट फंक्शन परफॉर्म करती है। पहले आपका एड्रेस जाता है तो वो पर्टिकुलर एड्रेस जो भी आपका डिलीवर होगा उस पर्टिकुलर पोर्ट से आपका जो डाटा है वो Microprocessor को जाएगा, <clears throat> या Microprocessor से उस पर्टिकुलर पोर्ट को डाटा जाएगा, जब उस पर्टिकुलर पोर्ट से Microprocessor को डाटा आएगा तो वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, आएगा या जाएगा, रीड और राइट के ऊपर डिपेंड करेगा। कि अगर आपका रीड होगा तो डाटा आएगा Microprocessor को, राइट होगा तो Microprocessor से डाटा जाएगा। और ए एल ई आपका आ गया address latch enable, A D zero to A D seven, अगर ए एल ई की वैल्यू हाई है तो इसमें से एड्रेस जाएगा और अगर वैल्यू लो है तो इसमें से डाटा जाएगा। अब जहाँ पे आपका, जहाँ आप देख रहे हो आई ओ स्लैश एम कॉम्प्लीमेंट, तो ये कह रहा है जहाँ पे आपकी मेमोरी चिप भी आपकी कनेक्ट हो सकती है। <clears throat> जरूरी नहीं है कि आपका डाटा ही कनेक्ट हो सकता है, मेमोरी चिप भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया था कितनी मेमोरी चिप हम यूज़ कर सकते हैं, maximum of eight memory chip हम एट ज़ीरो फाइव में कनेक्ट कर सकते हैं। आठ, अगर हम एट यूज़ करते हैं तो एक मेमोरी चिप की कैपेसिटी कितनी होगी, एट के। अगर हम चार करेंगे तो एक की कैपेसिटी कितनी होगी, सोलह के। अगर हम दो करेंगे तो एक की कैपेसिटी कितनी होगी, थर्टी टू के। अगर हम एक ही करेंगे तो उसकी कैपेसिटी कितनी होगी, सिक्सटी फोर के, क्योंकि total memory capacity sixty four के होती है। तो अब आपका जहाँ पे मेमोरी चिप भी कनेक्ट हो सकती है, जहाँ पे इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी कनेक्ट हो सकती हैं, तो डाटा आपका आएगा या जाएगा, मेमोरी से आएगा या इनपुट आउटपुट से आएगा, या मेमोरी को जाएगा या इनपुट आउटपुट को जाएगा, वो डिपेंड करेगा I O slash M complement के ऊपर। अगर इसकी वैल्यू वन है तो that means आपका जो सिलेक्टेड डिवाइस होगी वो इनपुट आउटपुट होगी, और अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो आपकी जो सिलेक्टेड डिवाइस होगी वो मेमोरी होगी। जाएगा जाएगा वो रीड और राइट के ऊपर डिपेंड करेगा। ए एल ई मैंने आपको पहले बता दिया, ए एल ई हाई होगा तो तभी मीन्स ए एल ई जो है वो डीमल्टीप्लेक्सिंग का काम जहाँ पे करेगा। चिप सिलेक्ट जो है वो चिप सिलेक्ट जो है वो आपका ये चिप जो है ये तभी सिलेक्ट होगी जब इसकी वैल्यू क्या होगी, लो होगी। जब जो आपका value chip C S complement low होगा तभी जो आपका चिप सिलेक्ट होगा। बट इसके अलावा अगर आप देख रहे हो, मैंने कहा एक काम इसका इंटरफेसिंग का है और दूसरा काम एक और आपका जहाँ पे इंटरनल मेमोरी भी है। ये पहली Interfacing Chip है जिसके आपका इंटरनल में रैम आपका <clears throat> that is internal memory है, जो आपका रैंडम सेंस मेमोरी है। आपकी कितनी आपकी लोकेशंस हैं इसमें, 256 लोकेशंस हैं। तो 256 fifty six into eight by eight क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि एक लोकेशन की कैपेसिटी जो है वो आपको मैंने पहले बोला था एट जीरो एट फाइव में एक लोकेशन की कैपेसिटी जो होती है वो एट बिट होती है, तो आठ बिट आपका एक लोकेशन का कैपेसिटी है, तो that means two fifty six locations हैं इसके पीछे, इसके अंदर। और हम कह सकते हैं 256 वाइट हम आप वर्ड्स जो हैं वो या डाटा जो है वो या इंस्ट्रक्शन जो है वो इसमें हम स्टोर कर सकते हैं। तो internal memory is also present in 8155। इसके अलावा अगर आप देखो तो जहाँ टाइमर इज आल्सो देयर। तीसरा आपका जो आपका जो इसका इसमें जो आपका जुंटा आ गया वो आपका क्या आ गया, दैट इज द टाइमर। और जहाँ पे भी टाइमर होता है तो काउंटर इज ऑलवेज देयर। और <clears throat> ये टाइमर या काउंटर, काउंटर का क्या काम होता है कि भैया आपको डिलीवर करना है। जो फॉर एग्जांपल हमने मान लिया एसी लगाया हुआ है, या आपका से फॉर एग्जांपल टीवी लगाया हुआ है, तो टीवी का को स्लीप मोड में हम करते हैं, हम चाहते हैं कि भाई 10 मिनट के बाद आपका टीवी जो है वो ऑन से ऑफ हो जाए, तो उसमें हम टाइमर लगा देंगे तो वो उस उतनी देर के बाद जो है वो उसको ऑफ कर देगा, ऑन से ऑफ कर देगा। तो इसमें स्टेप डाउन काउंटर होता है, तो ये आपका क्या करेगा, फॉर एग्जांपल 10 मिनट्स के बाद तो वो काउंट करेगा, 10 के बाद जैसे आपका 9 मिनट्स होंगे तो 9 8 7 6 5 4 3 2 1 जैसे 0 होगा तो उस टीवी को वो ऑफ कर देगा। तो आफ्टर 10 तो, अ, मिनट्स, अ, इस तरह से। तो डाउन जहाँ पे काउंटर जो है वो डाउन काउंटर्स आपके यूज़ होते हैं, डाउनवर्ड सीक्वेंस में काउंट करते हैं, और ये आपका जो होगा वो टीवी ऑन से ऑफ हो जाएगा स्लीप मोड में। इस तरह से मान लिया फॉर एग्जांपल आपके, अ, एसी में हम टाइमर यूज़ करते हैं, तो बट वहाँ पे जो आपका <clears throat> इसमें क्या होता है, एक प्री, प्री सेट वैल्यू होती है। प्री सेट वैल्यू जो होती है वो पहले से डिफाइंड होती है। अब टीवी में प्री सेट वैल्यू जो हमने, हमने फिक्स किया 10 मिनट्स के बाद उसको हमने ऑन से ऑफ करवाया, बट जो आपका एसी होता है तो उसकी जो प्री सेट वैल्यू होती है वो मैन्युफैक्चरर होता है उसी ने डिज़ाइन की होती है, भाई कंप्रेसर जो है वो इतने मिनट्स के बाद जो है वो ऑफ से ऑन होगा। अब जब आप एसी आप ऑन करते हो तो इमीडिएटली आपका कंप्रेसर ऑन नहीं होता है, पहले आपका फ़ैन ही चलता है। कंप्रेसर की कूलिंग तभी आपकी ऑन होती है क्योंकि उसमें मोटर लगी होती है। मोटर को इनिशियली जो है वो हाई करंट चाहिए होता है क्योंकि इनिशियल बैक ई एम एफ बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आपका करंट कम होता है, तो हाई करंट चाहिए होता है। तो अगर मान लिया वो हाई करंट अवेलेबल नहीं है तो वो ज़्यादा हाई करंट ड्रॉ करने की कोशिश करेगा, तो ओवर वो, अ, जो है वो उसमें कोई भी दिक्कत आ सकती है, शॉर्ट सर्किटिंग हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए जब वो बैक ई एम एफ को निग्लिजिबल कर देगा तो उसके बाद जो है <clears throat> आपके कंप्रेसर को ऑन करेगा। तो वो, वो पहले से ही प्री डिफाइंड होती है वैल्यू, उसकी प्री सेट वैल्यू, तो उतनी देर के बाद जो है वो कंप्रेसर ऑफ से ऑन होगा। तो वहाँ पे भी काउंटर आपका यूज़ होगा, तो वहाँ पे भी हमने टाइमर लगाया हुआ है, तो वो इतनी देर के बाद जो है वो ऑफ से ऑन होगा। और जहाँ अगर हम देखें तो ये आप देख रहे हो दैट इज़ इसमें क्या होता है, क्लॉक, टाइमर क्लॉक, क्लॉक तो आपकी रहेगी रहेगी क्योंकि आपके जो काउंटर्स हैं, मैंने कहा टाइमर्स के अंदर काउंटर्स भी होते हैं, काउंटर फ्लिप फ्लॉप के बने होते हैं, जेके फ्लिप फ्लॉप या टी फ्लिप फ्लॉप के बने, बने होते हैं, और they require clock pulses. Then time out, जहाँ से आउटपुट आपकी डिलीवर, डिलीवर होगी, इस तरह से आपकी पल्स होगी, उतनी देर के बाद आपका ऑफ से ऑन या ऑन से ऑफ होगा। देन आपका जिस आपका आ गया ग्राउंड, बी एस एस एस, और ये आ गया आपका that is the supply collector voltage, जो आप <clears throat> ये आ गया ग्राउंड वोल्टेज ज़ीरो वोल्ट आ गया, ये सप्लाई वोल्ट आ गया। और अगर हम देखें टोटल कितनी पिन्स हैं तो जहाँ से हम हमें आइडिया लग सकता है कि टोटल कितनी पिन्स हैं। देखो आठ और आठ, सोलह, छः, बाईस, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty six और एट जे आ गया आपका, that is A D zero to A D seven, तो thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine और फोर्टी। ये आपका फोर्टी पिन आई सी है। तो जो <clears throat> ये जो हम कर रहे हैं this is also forty pin IC. अब ये ब्लॉक डायग्राम मैंने आपको बता दिया, उसके बाद हम चलते हैं पिन पिन डायग्राम के ऊपर। तो नेक्स्ट आप जहाँ पे आप देख रहे हो आपका पिन डायग्राम है। तो <clears throat> ये जो आपका पिन डायग्राम है, तो ये कितने पिन आपका आईसी है, that is the forty pin IC. और ये जो आपका फोर्टी पिन आईसी है, तो एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। पहले पोर्ट ए, अगर हम पोर्ट ए की बात करें तो ये आपका आ गया, और नंबरिंग जहाँ आप लिख लेना वन टू थ्री, ये लास्ट वाला ट्वेंटी आएगा और इधर से ट्वेंटी वन से लेके फोर्टी तक जाएगा, ठीक है। तो नंबरिंग वैसे होगी, ये कट मार्क है तो दैट इज़ बॉटम से टॉप एंटी क्लॉकवाइज, तो वो वैसे ही होगी जैसे मैंने पहले आपको बोला है। <clears throat> तो ट्वेंटी वन से लेके आपका ट्वेंटी एट तक जो आपकी आ गई, दैट इज़ पोर्ट ए की पिन्स आ गई, उसके बाद पोर्ट बी की पिन्स आ गई, उसके बाद पोर्ट सी की आ गई आपकी, फोर्टी आपका वीसीसी आ गया और ट्वेंटी आपका ग्राउंड आ गया। बट जहाँ पे आप देख रहे हो तीन आपका P C zero, P C one, P C two, और जहाँ देख रहे हो पी सी थ्री और पी सी फोर, देन आपका एक आपका रह गया that is P C five. तो टोटल आपका सी पोर्ट में आपकी कितनी होती है, छः पिन्स होती हैं, तो ये आपका आ गया। उसके बाद A D zero to A D seven आ गया आपका, आठ पिन जी होगी। बाकी आपका रह गया दैट इज़ टाइमर और उसका टाइमर इन जो आपका आ गया, क्लॉक का काम करेगा, टाइमर आउट आ गया। उसके बाद आपके आगे सारे कंट्रोल सिग्नल आ गए, चिप सेलेक्ट आ गया, input output slash memory control आ गया आपका, I O slash M complement, read write A L E that is address latch, reset. Reset आपको मालूम ही है कि ये आपका क्या करेगा, इंटरनली जो भी आपके काउंटर रजिस्टर जो फ्लिप फ्लॉप्स हैं उसमें जो भी डाटा स्टोर है उसको ये क्लियर कर देगा रीसेट। और <clears throat> इसकी डी मल्टीप्लेक्सिंग कौन करेगा, A D zero to A D seven की A L E. A L E जब हाई होगा तो तब जहाँ से आपका क्या जाएगा, एड्रेस जाएगा इस बस में से, ठीक है, और अगर लो होगा तो डाटा जाएगा। देन जाएगा जाएगा वो रीड और राइट के ऊपर डिपेंड करेगा। पहले मैंने आपको बोला अगर रीड है तो Microprocessor लेगा, मीन्स पेरिफेरल डिवाइस अगर जे है और जो Microprocessor है तो रीड के टाइम सिग्नल जाएगा, राइट के टाइम प्रोसेसर से जाएगा। और अगर आपका ये इनपुट है जो आउटपुट है तो वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, I O slash M complement. अगर इसकी वैल्यू वन है तो दैट मीन ये इनपुट आउटपुट डिवाइस है।
और अगर इसकी वैल्यू ज़ीरो है तो that means ये मेमोरी डिवाइस है, आपकी मेमोरी से डाटा आ रहा है या जा रहा है। जहाँ पे आपने टाइमर आपने देखा टाइमर सिग्नल्स भी हैं आपके, timer is also there internally आपका, तो वो ये आपका टाइमर इन मीन्स क्लॉक का काम करेगा और टाइमर आउट ये आपका आउटपुट पल्स देगा टाइमर की या काउंटर की, आपको मालूम है आउटपुट पल्स इस फॉर्म में रहती है, रेक्टेंगुलर फॉर्म में। तीन पोर्ट्स आ गई आपकी, उसके बाद आपके चिप सेलेक्ट सिग्नल आ गया, जी चिप तभी सिलेक्ट होगी जब इसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। तो this is all about eight one five five P P I, तो जो आपका प्रोग्रामेबल पेरिफेरल Interfacing Chip था। तो कोई भी क्वेश्चन अगर आप।